दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सुनने जा रहे हैं आंवला नवमी की सबसे पुरानी कथा। कहते हैं इसे सुनने मात्र से माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। दोस्तों, आप भी चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर ताउम्र बना रहे तो कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी। तो इस कथा से एक ही चीज़ समझने को मिलती है कि व्यक्ति को दान करते रहना चाहिए। तो चलिए सुन लेते हैं वो कथा। एक बार की बात है, एक राजा था। उसका एक प्रण था कि वह रोज़ सवा मन आंवले का दान करके ही खाना खाया करता था और इससे और इससे उसका नाम आंवलिया राजा पड़ गया। एक दिन उसके बेटे बहू सोचने लगे कि राजा इतने सारे आंवले रोज़ दान करते हैं, इस तरह तो एक दिन सारा का सारा खजाना खाली हो जाएगा। इसीलिए बेटे ने राजा से कहा कि उसे इस तरह दान करना बंद कर देना चाहिए। अब बेटे की बात सुनकर राजा को बहुत दुख हुआ और राजा और रानी महल छोड़कर बियाबान जंगल में चले गए। अब राजा रानी जंगल में आ तो गए, अब आंवलों का दान कैसे करें, अपने प्रण को पूरा कैसे करें, क्योंकि राजा ने प्रण लिया हुआ था कि दान करके भी वह खाना खाएंगे। और इस तरह से सात दिन बीत गए, भूखे प्यासे वह दोनों राजा रानी बैठे। भगवान ने भी सोचा कि यदि मैंने इनका प्रण नहीं रखा तो इसका सत्य नहीं रखा तो विश्वास चला जाएगा। इसीलिए भगवान ने क्या किया, जंगल में ही महल, राज्य, बाग, बगीचे बना दिए और, और बगीचे में ढेरों आंवले के पेड़ लगा दिए। सुबह राजा रानी उठे तो देखा कि जंगल में उनके राज्य से भी दुगना बड़ा राज्य बसा हुआ है। राजा रानी से कहने लगे कि रानी देख, कहते हैं सत मत छोड़े सूरमा सत छोड़िया पत जाए, सत की छोड़ी लक्ष्मी फेर मिलेगी आए। तो चलो नहा धोकर आंवले का दान करें और भोजन करें। राजा रानी ने आंवले दान करके खाना खाया और खुशी खुशी जंगल में रहने लगे। एक तरफ तो राजा रानी के आराम हो गया, सुख हो गया, वहीं उल्टा दूसरी तरफ आंवला देवता का देवता का अपमान करने और माता पिता से बुरा व्यवहार करने के कारण बहू बेटे के बुरे हाल हो गए। राज्य दुश्मनों ने छीन लिया, दाने दाने को मोहताज हो गए और काम ढूंढते ढूंढते हुए अपने पिता के ही राज्य में आ पहुँचे। उनका उनकी हालत इतनी बिगड़ गई थी कि पिता भी उन्हें अपने पहचान नहीं पाए और बिना पहचाने ही काम पे रख लिया। बेटे बहू सोच भी नहीं सकती थी कि उनके माता पिता इतने बड़े राज्य के मालिक भी हो सकते हैं, सो उन्होंने भी अपने माता पिता को नहीं पहचाना।
एक दिन बहू ने सास के बाल गूंथते समय उनकी पीठ पर मस्सा देखा। उसे ये देखकर रोना आने लगा कि मस्सा मेरी सास के भी था। हमने ये सोचकर उन्हें आंवले दान करने से रोका था कि हमारा धन नष्ट हो जाएगा। आज वे लोग न जाने कहाँ होंगे। ये सोचकर बहू को रोना आने लगा और आंसू टपक टपक कर सास की पीठ पर गिरने लगे। रानी ने तुरंत पलट कर देखा और पूछा कि तू क्यों रो रो रही है? तो उसने बताया कि आपकी पीठ जैसा मस्सा मेरी सास की पीठ पर भी था। हमने उन्हें आंवले दान करने से मना कर दिया था, इसीलिए वे घर छोड़कर कहीं चले गए। तब रानी ने उन्हें पहचान लिया और सारा हाल पूछा, अपना हाल बताया, अपने बेटे बहू को समझाया कि दान करने से धन कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। बेटे बहू भी अब सुख से राजा रानी के साथ रहने लगे। हे भगवान, जैसा राजा रानी का सत रखा वैसा सबका सत रखना, कहते सुनते सारे परिवार को सुख देना। दोस्तों, अगर आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा। जय माँ।